हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक बार फिर से मेरे चैनल पे। तो दोस्तों, जैसा कि अभी रेनी सीज़न ख़त्म हो रहा है, सितंबर मंथ चल रहा है और हमें विंटर गार्डन की तैयारी करनी है, तो हम आज एक ऐसे प्लांट के बारे में बात करेंगे जो कि विंटर का बहुत ही ख़ास प्लांट है। विंटर में भर भर के flowering करता है, chrysanthemum गुलदाउदी, जिसे चंद्रमलिका और भी कई नामों से जाना जाता है। तो आज मैं आपको बताऊंगी कि हमने अगर लास्ट ईयर पे जो प्लांट सेव करके रखे हुए हैं गुलदाउदी के, तो उन्हें किस तरीके से flowering पे लाना है और किस तरीके से उन्हें करना है, केयर करना है उसकी, ताकि वो इस साल भी हमें अच्छी flowering दे सके। गुलदाउदी के पौधे परमानेंट प्लांट की तरह हमारे गार्डन में साल भर बने रहते हैं, लेकिन सीज़न आने पर हमें उन्हें फिर से बूस्ट करना होता है, फिर से उन्हें केयर करना होता है ताकि वो अच्छे से flowering कर पाए। अगर हम इन प्लांट्स को ऐसे ही छोड़ देंगे तो ये उतनी अच्छी flowering नहीं कर पाएंगे। तो ये देखिए, मेरे लास्ट ईयर के सेव किए हुए प्लांट हैं, काफ़ी सारे हैं। तो इनका आप कंडीशन देखिए कि किस तरीके से हो गए हैं। ऊपर से तो ये आपको हेल्दी लग रहे होंगे, लेकिन नीचे नीचे से इनकी सारी पत्तियाँ काली हो गई हैं और इनमें काफ़ी सारे पेस्ट भी लगे हुए हैं। तो इन प्लांट्स को अब किस तरीके से करना है ये देखिए, पहले मैं आपको सारे ही दिखा देती हूँ कि इनकी क्या कंडीशन है। देखिए, इस तरह से इनकी नीचे नीचे की पत्तियाँ सड़ गई हैं और धीरे धीरे ये प्लांट और भी ख़राब होते जाएंगे। मुश्किल है कि ये सर्वाइव कर पाए। तो हमें करना होता है कि जितनी भी ऊपर से इनकी स्टेम्स हैं उन्हें कट कर लेना होता है। यहाँ पे कुछ प्लांट्स का मैंने कर लिया है आपको दिखाने के लिए। तो देखिए, इस तरह से जितना भी इसका है ऊपर से कट कर दीजिए, निकाल दीजिए। तो ये देखिए, पेस्ट भी लगा हुआ है कुछ में, एफिड्स लगते हैं इसमें, ब्लैक वाले, ब्लैक कलर के जो एफिड्स होते हैं, कीड़े ब्लैक कलर के, वो लगते हैं इन पे। देखिए मोस्टली ये देखिए, तो इस तरह से आप उनको ऊपर ऊपर से पूरा कट कर दीजिए। तो नीचे से जो इसकी स्टेम्स और रूट्स बचेंगी उनमें से इनकी फिर से ग्रोथ होती है। मैं आपको अपडेट के साथ दिखाऊंगी फ्रेंड्स। और मैंने कुछ कटिंग्स यहाँ पे अलग कर ली हैं क्योंकि मैंने अभी कटिंग्स नहीं लगाई इसकी। एक ही बार मैंने जब आपके साथ वीडियो शेयर किया था तब आठ दस कटिंग्स लगाई हैं, तो मुझे काफ़ी सारी कटिंग्स लगानी है, तो वो मैंने अलग निकाल ली हैं। और जो बिल्कुल ही ख़राब पत्तियाँ हैं और जिनमें पेस्ट लगे हैं उन्हें मैंने अलग कर दिया है। और आप देखिए इस तरह से सारी मैंने कट कर ली हैं, ये देखिए। और कुछ दिन के बाद मैं आपको इसका अपडेट भी दिखाऊँगी। तो इसी तरह से मैं सबका ही कर लूँगी। और ये जो है इसे हमें फेंक देना है, इसे हमें किसी भी कंपोस्ट बिन में भी नहीं डालना है क्योंकि इसमें काफ़ी सारे पेस्ट वगैरह लगे हैं। और जो कटिंग्स मैंने निकाली हुई हैं इन्हें मैंने साफ़ फंजीसाइड वाटर में डाल के रखा है और फिर इसमें से मैं इसकी अच्छी अच्छी कटिंग्स निकाल निकाल के लगा लूँगी।
देखिए, पहले मैं इसे अच्छे से वॉश कर लेती हूँ कटिंग को लगाने से पहले साफ़ फंजीसाइड में, ताकि इसमें जो फंगस लगा है या कीड़े लगे हैं वो हट जाए तो इससे हमारी हेल्दी कटिंग रेडी होती है। अब मैं आपको पाँच छः दिन के बाद का यहाँ पे अपडेट दिखा रही हूँ। देखिए, यहाँ इन सारे ही प्लांट्स को मैंने उसी तरह से कट कर दिया था। काली काली इनकी पत्तियाँ निकाल दी और स्टेम्स कट कर दी। तो ये उसके बाद देखिए छः सात दिन के बाद ही इनमें पत्तियाँ निकलनी स्टार्ट हो जाती हैं। कुछ पत्तियाँ ये जो आपको दिख रही हैं, ये कुछ पुरानी है। मैंने एकदम नीचे से नहीं कट किया था, लेकिन जिन्हें मैंने एकदम नीचे से कट किया था, ये वो है, ये वाले देखिए, इनमें भी पत्तियाँ निकलना स्टार्ट हो गई हैं। तो बिल्कुल आराम से इनमें ग्रोथ हो जाएगी और इसकी जो अभी ब्रांचेस निकलेंगी, पत्तियाँ निकलेंगी, वो हेल्दी होंगी और उन्हें फिर हम अपने अकॉर्डिंग पिंचिंग करके, बुशी करके और इन प्लांट्स को इसी तरीके से रेडी कर सकते हैं। आप चाहें तो इन प्लांट्स को एक बार रिपोर्ट भी कर सकते हैं जब इनकी अच्छी ग्रोथ स्टार्ट हो जाएगी तब। अभी अगर आप इन प्लांट्स को खोलते हैं तो ये उतने अच्छे से नहीं चल पाते, इसलिए आप इन्हें पहले इस तरीके से रेडी करिए, उसके बाद आप इन्हें चाहें तो रिपोर्ट कर सकते हैं, अगर नहीं चाहें तो इसी में आप इनमें अच्छे से फर्टिलाइज़र देंगे तो वो flowering करने लगेंगे। यहाँ पे देखिए मैंने जो कटिंग वाला वीडियो आपके साथ शेयर किया हुआ था तो उसका मैं अपडेट भी दिखा देती हूँ आपको। तो जितनी कटिंग्स मैंने लगाई थी सारी की सारी कटिंग्स यहाँ पे सक्सेस हो गई हैं। काफ़ी अच्छे से हमारी कटिंग्स लग गई हैं, लेकिन इनमें पेस्ट लगना स्टार्ट हो गए हैं क्योंकि अभी बारिश हमारे यहाँ हो रही है, फिर धूप निकल रही है, तो ऐसे में पेस्ट लगना ज़ाहिर है वो लगते ही हैं। तो मैंने इनमें साफ़ फंजीसाइड का स्प्रे भी किया हुआ है और रेगुलर करूँगी। इन्हें अब मुझे रिपोर्ट करना है, लेकिन मेरे पास अभी प्लांट नहीं, प्लांटर नहीं है, तो मैं उसके बाद फिर इन्हें रिपोर्ट करूँगी। इन कटिंग्स को निकाल के आप एक एक कटिंग को एक एक पॉट में डाल के और इन्हें रेडी कर सकते हैं। अगर आप देखना चाहते हैं कि किस तरीके से करना है तो आप कमेंट करिएगा, मैं वो भी आपके साथ शेयर कर दूँगी। और यहाँ पे मैं आपको दिखाऊँगी और भी कटिंग्स जो कि मैंने निकाली हुई थी, जो कि मैंने आपको बताया कि मैंने साफ़ फंजीसाइड में डिप करके रखा है। उसके बाद ये कटिंग्स मैंने लगा ली हैं, ये देखिए, और पाँच छः दिन में ये भी अच्छे से सेट हो चुकी हैं। यहाँ पे देखिए नई शूट भी निकल आई है इसमें, ये सिर्फ स्टेम थी। तो इस तरह से काफ़ी सारी कटिंग्स लगाई हैं मैंने, आप भी लगाइए और अपने ढेर सारे प्लांट्स रेडी करिए विंटर गार्डन के लिए। उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक करिएगा, और अगर आप देखना चाहते हैं कि आगे भी मैं विंटर गार्डन की तैयारी कैसे कर रही हूँ तो उसके लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो यहाँ देखिए अलग-अलग पॉट में मैंने अलग-अलग कलर की कटिंग्स लगा ली हैं। Okay friends, bye, happy gardening.